नमस्कुल देसक्मित रोड टॉप त्री फंड टू इन्वेस्ट के आज के वीडियो में HDFC मुच्छल फंड की तीन सबसे बहत्रिन स्कीम के बारे में तरजा करेंगे जिसके अंदर आप अपने लंबे अधिके फाइनेशल गोल के लिए निवेश कर सकते हैं दोस्तो HDFC मुच्छल फंड भारत का एक बहुती पूराना और एक बहुती experience फंड आउच्छे HDFC मुच्छल फंड की कई सारी स्कीम ने पास में भी 22 वल्थ बना के लिए होग आगे भी HDFC मुच्छल की कई सारी स्कीम आपको 22 वल्थ बना के सकती है तो दोस्तो आज के वीडियो में हमने HDFC mutual fund की तीन सबसे बहतरिन equity और hybrid scheme का selection किया है जिसके अंदर आप लंबे ओदी के लिए निवेश कर सकते हैं fund के current portfolio, past performance, AEM, fund manager का experience, sector allocation ये सारे के सारे factor को ध्याद में रखके हमने इन तीन scheme का selection किया है वीडियो में fund के portfolio के बारे में जानकारी प्राब करेंगे और वीडियो के अंत में इन तीन scheme के past performance के बारे में हम detail में चर्चा करेंगे दोस्तो लंबे ओदी के लिए 5 साल से अधिक time frame के लिए आप इन तीन scheme में निवेश कर सकते हैं वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले दोस्तो आप सभी से अनरोध रहेगा कि आप हमारे इस वीडियो को और investment मंत्रा चनल को जादा से जादा invest तक share जरूर कीजेगा सबसे पहली हमारी scheme है इसका नाम है HDFC Children's Gift Investment Plan दोस्तो जैसे के नाम suggest कर रहा है यह Child Dedicated Plan है आपके बच्चों के education के लिए सबसे बहतरिन scheme है पांच साल का इसमें lock-in रहेगा तो एक discipline investment रहेगा और अगर आप देखे portfolio के बारे में चलचा करें तो HDFC Bank यहाँ पे तकिबन साड़े 5 का location दिया है Reliance के अंदर Reliance Petrochem Reliance Zio और Reliance Retail के तीन अलग-अलग business vertical आते हैं यहाँ पर भी 4.7 का location पर ने दिया है HDFC Limited HDFC Group की डिगज कंपनी है NBFC सेक्टर के सबसे बड़ी कंपनी है HDFC Limited HDFC mutual fund और HDFC Life Insurance के भी parent कंपनी है वहाँ पर यह majority stake भी own करती है यहाँ पर भी fund ने साड़े 3 पर का location दिया है उसके बादे लास्टर ने टुबर एक दिगज इंफ्रा कंपनी है और यहाँ से आने वाले 3 से 5 साल में इंफ्रा एक बहुत बड़ी story बन सकती है जहाँ पर L&T एक front runner रह सकता है यहाँ पर तक्रि कंपनी है यहाँ पर 1.9 का location दिया है यहाँ बहुत इसका track record भी है इसके बार में भी वीडियो के एंत में चर्चा करेंगे तक्रीबन currently fund का email 4900 करों के आसपास का और दोस्तों इस fund के साथ आपको एक additional benefit भी मिलता है जो भी guardian रहेगा उनको एक accidental cover का भी benefit मिलेगा up to 10 लाग का तो यह भी एक accidental benefit guardian को मिलता है क्योंकि यह एक children fund है तो इसमें आप online निवेश नहीं कर अच्छों के education fund के लिए एक सबसे 32 fund है HDFC children के fund इसके अंदर आप आने वाले 10-15 सालों के लिए SIP और लमसम के मात्यम से निवेश कर सकते हैं आज के हमरी दूसरी scheme है यह है retirement dedicated plan जिसका नाम है HDFC retirement saving fund equity plan equity oriented 32 इसका allocation है और लंबे ओधी के आपके retirement goal के लिए सबसे 32 fund है इसमें 5-7 का lock-in रहेगा और portfolio के बारे में चर्चा करें तो HDFC bank ICSA bank, Infosys, Reliance, HDFC limited, L&T ये दिगज लाज के कमपनियां उसके बाद science, radical, खैतान, बजाज, इलिकर्ट यासी, 32 small cap कमपनियां भी है SBI, ITC, JB Chemicals जिसी कमपनियां भी fund के portfolio के अंदर है तो एक 32 fund का portfolio भी है और ये भी अगर आप देखे एक multi-cap portfolio रहेगा Large cap, Mid cap, Small cap, जहां पर भी opportunity मिले, वहां पर fund अपना allocation देश सकते हैं दोस्तो इसमें 5 साल का lock-in रहेगा और दोस्तो ये retirement fund के साथ tax saver fund भी है इसमें जो भी आप निवेश करेंगे उसको आप ATC में income tax के लिए भी दरशा सकते हैं इसके उपर हमने डीटेल में वीडियो भी recently ही launch किया था उसकी link भी आपको description में हमने दी है वो वीडियो भी आप देख सकते हैं आज की हमारी thesis में इसका नाम है HDFC hybrid equity fund दोस्तो aggressive hybrid fund है इसमें 65% के आसपास का equity रहेगा और तक्रीबन 35% के आसपास का debt may allocation fund दे सकता है L&T, HDFC Limited, SBI जैसी बड़ी लाज के कंपनिया है BEL जैसी कंपनि भी fund के portfolio में है और Mindo Pharma, IDC, Access Bank जैसी बहतरिन कंपनिया fund के portfolio में है करन्टी तक्रीबन 75% के आसपास का equity में allocation दिया गया है HDFC hybrid equity fund के अदर और आगे भी ये fund तक्रीबन 65 to 75% के आसपास का अपना equity allocation maintain कर सकता है तक्रीबन 20 साल पुराना fund है और इसने पिछले 20 साल में बहुत ही बहुत ही बहुत ही प्रदेशन दिखा है क्यूंकि ये एक hybrid fund है तो यहाँ पर रिस्क आपका थोड़ा कम रहेगा equity fund से और लंबे उदी में आप इसमें भी निवेश कर सकते हैं अपने wealth creation के लिए और अगर आपको monthly income भी चाहिए तो इसमें आप capital निवेश करके systematic withdrawal plan भी ले सकते हैं अब चर्चा करते हैं इन तीन scheme के past performance के बारे में और पिछले 20 सालों के अंदर fund ने 16.6 प्रस के CAGR से wealth बना करी है अगर 20 साल पहले आपने अपने बच्चे के education के लिए एक लाख रुपे भी निवेश किये होते हैं इस fund के अंदर तो आज उसकी value 23,71,000 रुपे बनती है तो एक बहुत ही बहतन इसने wealth बना करी है लंबे योधी के child benefit fund के अंदर उसके बाद SDFC retirement saving fund equity plan ये 2016 में लौंच हुआ था और तब से अब तक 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 तकरीबर 21 प्रस के CAGR से इसने return बना के लिए है एक लाख का निवेश 2,82,000 रुपे बन चुका है पिछले तकरीबर 5 सालों के अंदर SDFC hybrid equity fund ये अगर आप देखें तक के बेर 21 साल पुराना fund है 11 सप्टेंबर को ये fund launch हुआ था और 15.7 प्रस के CAGR से इस fund ने भी return बना के लिए है एक लाख का निवेश 21,000 रुपे बन चुका है पिछले 20-21 साल के अंदर तो इसने भी पिछले सालों में 22 वेल्थ बना के लिए है SIP performance के बारे में चर्जा करें तीनों के टीनों fund ने SIP में भी 22 वेल्थ बना के लिए है SDFC children gift investment plan इसमें अगर किसी invest ने 10,000 रुपे की SIP की होती अपने बच्चों के education के लिए तो 24,70,000 रुपे का निवेश होता है और आज उसकी value बनती है आज की डेट में 1.5 करोड रुपे की तो आपके बच्चों को अगर आप देखे तो पौरण भी education के लिए जाना है तो यह एक बढ़ी wealth बना के दे चुका है और आगे भी आने वाले 10-15 सालों के लिए अगर आपको अपने बच्चों के लिए SIP करनी हो उनके education के लिए तो यह एक बहत्रिम फंड है जिसमें आप निवेश कर सकते हैं HDFC Retirement Saving Fund Equity Plan इसने भी 5 साल में अगर आप देखे तकरिबन 21 पसके CAGR से SIP में रिटन बना के दिया है 6,80,000 का SIP का जो investment है उसकी value बन चुकी है 12,00,000 रुपे की HDFC Hybrid Equity Fund यह अगर आप देखे 21 साल पुर्णापन है 25,20,000 का निवेश आज की डेट में बन चुका है 1,82,91,000 रुपे तो 25,00,000 से 1,82,000 यह भी बड़ी वेल्थ होती है 16 पसके CAGR से इसने भी पिसले 21 साल में वेल्थ बना के दिया है और आगे भी अगर आपको लंबय अधिय के लिए अलग-लग financial goal के लिए निवेश करना है तो दोस्तो अगर आपको इन फंड में निवेश करना है तो आप हमें DAG के नंबर पे संपर्ग कर सकते हैं कॉल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं या आप वाटसब भी कर सकते हैं आपके financial goal के हिसाब से आप हमारे साथ अलग-अलग mutual fund में निवेश कर सकते हैं दोस्तो आप सभी से अनरोध रहेगा कि आप इस वीडियो को जादा से जादा इन वेर्स तक शेयर जरूर कीजेगा और अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल लगने को दबाएए ताकि जब भी हमारा नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन में जाए थैंक्यू फो वाचिंग